आपको लगता होगा कि underwear खरीदने का मतलब है सिर्फ उनका स्टाइल और रंग को ही ध्यान में रखना, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। और भी बहुत कुछ है जिनको आपको ध्यान में रखना है। तो हेलो एवरीवन, मैं हूं jaya malik और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जब आप बाज़ार से underwear खरीदने के लिए जाए तो ऐसी कौन-कौन सी बातें और कौन-कौन से टिप्स आज की वीडियो में आपको मैं बताऊंगी जिन्हें आपको ध्यान में रखना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में एक बेल आइकन है उसको भी ज़रूर हिट करें ताकि ज़रूरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल जाए। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम हैंडल है jaya malik 81, जहाँ पर आप मुझे वीडियो से रिलेटेड अपने क्वेश्चन जो मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछने में कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं, लेकिन आपको पहले मुझे फॉलो करना होगा, तभी मैं आपको आपकी क्वेरी के जवाब दूंगी। और अगर दोस्तों वीडियो ज़रा सी भी पसंद आती है, ज़रा सी भी यूज़फुल लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं आपको बता दूं कि मेरे चैनल पर चल रही है वुमेन हेल्थ एंड हाइजीन से रिलेटेड सीरीज़, जिसकी एक प्लेलिस्ट बना दी है। इस प्लेलिस्ट में आपको ऐसे ऐसे टॉपिक्स पे वीडियो मिलेगी जिनके ऊपर आप बात करने में कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं। तो आपकी कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई वीडियो आप ऐसे चाहते हैं तो इस प्लेलिस्ट में आपको ज़रूर मिल जाएंगी। अब शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, कुछ महिलाओं के लिए undergarments की खरीदारी करना किसी चॉकलेट खरीदने से कम नहीं है। जी हाँ, वो दुकान में जाती हैं, उनको सब कुछ चाहिए, सब कुछ अच्छा लगता है, उनको ऐसी चीज़ चाहिए जो आकर्षक लगे, अट्रैक्टिव लगे और उन्हें अट्रैक्टिव बनाए। लेकिन नहीं, आपको रंग, कट, स्टाइल के अलावा ऐसी और भी चीज़ें ध्यान में रखनी बहुत ज़रूरी है। खासकर ये ध्यान में रखना ज़रूरी है कि क्या वो underwear या वो undergarments आपकी वजाइना के लिए हेल्दी है या नहीं। तो देखा जाता है कि हम जो खाते हैं उसका हमारे शरीर पर फ़र्क पड़ता है, लेकिन खाने की चीज़ के साथ साथ हम क्या पहनते हैं, सही चीज़ पहनते हैं या नहीं, उसका भी हमारी हेल्थ के ऊपर काफ़ी असर पड़ता है। आप जानते हैं कि कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं, ऐसे फैब्रिक्स होते हैं जिन्हें हम पहनते हैं तो वो हमें हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसी तरीके से हमारे underwear भी कुछ ऐसे मटेरियल के बने होते हैं जिन्हें आप लंबे समय तक पहनते हैं तो आपको वजाइना में जलन, खुजली, यहाँ तक कि यीस्ट इन्फेक्शन का कारण भी बन सकते हैं। तो कौन से underwear हमें खरीदने चाहिए, क्या-क्या, किस टाइप के underwear हमें नहीं पहनने चाहिए और किस टाइप के underwear हमें पहनने चाहिए, ये अभी आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। तो सबसे पहले कौन से टाइप के underwear आपकी वजाइना के लिए बिल्कुल अच्छे नहीं है। आपको कभी भी छोटे साइज़ के underwear नहीं खरीदने चाहिए। छोटे साइज़ के underwear में अगर आप अपने आप को फिट करती हैं तो आपको वजाइना में कई तरीके की परेशानियां, सारा दिन रैशेज़, जलन, खुजली, यीस्ट इन्फेक्शन तक की प्रॉब्लम हो सकती है। तो कभी भी ये कोशिश ना करें कि आप साइज़ अपने प्रॉपर साइज़ हो सके तो एक साइज़ बड़ा ही अंडरगारमेंट का खरीदें। छोटे साइज़ के underwear में नहीं रहें। ऐसे मटेरियल से बने underwear बिल्कुल नहीं खरीदने चाहिए जिससे आपको वहाँ के एरिया पे पसीना ज़्यादा आए, या फिर अगर आप वर्कआउट जाती हैं, जिम जाती हैं और वहाँ से वापस आए तो आप अपना अंडरगारमेंट को ज़रूर चेंज करें, तो आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। लेस वाले या सिंथेटिक कपड़े वाले underwear अब मार्केट में अवेलेबल हैं जिनकी तरफ आप ज़्यादा आकर्षित होती हैं। ठीक है, आपका दोष नहीं है, आप इन्हें कभी कभी पहन सकते हैं, लेकिन अगर आप कहीं रेगुलर बेसिस में पहनना है तो इसके लिए मैं बिल्कुल मना करूँगी। रेगुलर बेसिस में आपको इस टाइप के underwear बिल्कुल नहीं पहनने चाहिए। ऐसा ही थोंग्स के साथ होता है। ये इस टाइप के ऐसे कपड़े के बने होते हैं जो आपको सिर्फ बैक्टीरियल इन्फेक्शन ही दे सकते हैं, जलन दे सकते हैं, आपके बट के एरिया पे चिपक सकते हैं, आपके पॉटी करने के रास्ते को रोक सकते हैं, फिर धीरे धीरे बैक्टीरिया को फैला सकते हैं। इसके कारण आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब बैक्टीरिया आपकी वजाइना में जाके जमा हो गए हैं। आखिर में दोस्तों, बहुत टाइप के शेप वियर भी आजकल मार्केट में खूब अवेलेबल हैं और ज़्यादातर महिलाएं आजकल शेप वियर को प्रेफर करती हैं। मैं आपको बोलूँगी कि टाइट शेप वियर आपकी स्वास्थ्य के लिए, आपकी हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, आपकी डाइजेशन के लिए अच्छे नहीं हैं। यहाँ तक कि टाइट शेप वियर रेगुलरली पहनने से, ज़्यादा देर तक पहनने से आपको यूटीआई भी हो सकता है, ये वजाइना में इन्फेक्शन हो सकता है। किस टाइप के underwear फिर खरीदने चाहिए आपको? प्योर कॉटन के कपड़े के underwear खरीदने चाहिए। आपको अपने साइज़ के एक साइज़ बड़ा ही underwear खरीदना चाहिए। ऐसे underwear खरीदने चाहिए जो आपको वहाँ पे पसीने की प्रॉब्लम को ज़्यादा ना बढ़ने दे। अगर आपको पसीना भी आता है तो उसको सोख ले। ऐसे टाइप के underwear आपको खरीदने चाहिए। ऐसे टाइप की panty अंडरगारमेंट आपको खरीदने चाहिए जो आपको कंफर्टेबल फील कराए। फैशन नहीं देखना चाहिए, कंफर्ट जोन अपना देखना चाहिए आपको। देखिए, हर महिला का शरीर अलग-अलग होता है, किसी को हिपस्टर सूट करते हैं तो किसी को बिकनी कट। ये आप सुनिश्चित करिए कि आपको क्या कंफर्ट देता है और क्या आपकी वजाइना के लिए हेल्दी है। तो मेरी माने तो आप प्योर कॉटन के ही अंडरगारमेंट्स खरीदें जो आपके साइज़ के हों या एक साइज़ बड़ा हो। छोटे साइज़ में फिट होने की कोशिश बिल्कुल ना करें। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि जब आप मार्केट में अपने लिए अंडरगारमेंट खरीदने जाएँ तो किस टाइप के आपको अंडरगारमेंट्स खरीदने हैं, ठीक है, जो आपके लिए अच्छे और आपकी वजाइना के लिए भी अच्छे हैं। पसंद आई वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, पहली बार आए चैनल पर तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। शेयर कर दीजिएगा वीडियो को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में। मिलती हूँ अगली वीडियो में। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बेझिझक पूछ सकते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.